पाने के पानी के लिए… अम लोग मिट्टी से हमेशा बाल दोते हैं , साबुन की लगाने लिए तरसते हैं वहहीं पर जाते हैं इसके दावा कहा ही मीठा पारी नहीं है और दस साल से क्वेड्य पार्य पर जमप नहीं कर जो चाहिक आते हैं वे опыт कि उचा में यह तो आते हैं सबी चेत वहीं ज़तरों में कष़ून होना ज़ल्य है यहां 50 गांओ के प्लस यहां पे देखा जाए तो जो वे लोड जो मन रही है वे लोड के बाद नाली जो देखी जाए है ना तो इन में भी घपला किया गया है देखिये नाली कही उच है कही नीच है आगे देखा जाए तो ना हैड़ प्ण है है फो इस्टेंड में चार-पांच लगी हुए लेकिन किसी से पानी नहीं आ रहा है पैसे देने से विकास नहीं हो रहा है, वो तो अपने कामों की यूज में लगा रही है, कोई साड़ी खरीद रहा, कोई कपड़ा खरीद रहा, कोई जुच्छ नमस्कार, मेरा नाम है सूरज और आप देख रहे हैं दखावरदार नियूज, आज हम गुडविधान सभाद छेत्र के, रायपूर छेत्र में आज हम आए हुए हैं और यहां पर हम देखेंगे कि जनता का क्या समस्या और पांच साल जो भी नेता जी ने काम किये हैं, उनसे छेत्र में क्या उसका प्रभाव रहा है, जनता उनसे क्या चाह रही है, क्या बदलाव चाह रही है, और उनके साथ में और जो दूसरे प्रत्यासी है, उनके लिए क्या राय है यहां पर, आईए हम बात करते हैं सबसे पहले अपने बीच में, यहां पर, जी भी आपका नाम राजमान साहू जी तो अभी यहाँ पे कौन-कौन केंडिडेट आपको दिख रहे हैं मैदान में कपिद्ध्ध है नागैन शिंग प्रकर्खर सिंग आप प्रकर्खर सिंग आप आदमी पारटी से लिए किसके दिखराएंग जीत रहा है किसकी हवा चल रही है कि कि अब किसी दूसरे को भी चांस देना चाहिए काम कित्ता कराएं ऐसे कौन से काम है जो आपको लग रहा कि होने चाहिए थे और नहीं हुए अब ऐसा अब देख लिए आप अगर पेसाप लगी हो तो आप कहां जाएंगे कि बीच रास्ते में भी इस्त्रीओं के बीच बीच में जाएंगे यौड़ी ज़ुक्त विच में खड़े होकर पेसाफ करें में बताई हैं यहां पर क्लेंतेम क्या सुभ्त है तरस्ते हैं आपने कभी विधायक जी से बात नहीं कि मतलब ऐसा कुछ करके कि आप लोग कभी बीच में अपनी नाराजगी जाहिर करें और विधायक जी आएं विधायक जी तो खुदे जानते हैं कि यहां राइपरु छेत्र में पानी की समस्या है ना तो बात करेंगे तो हम बात करने से पानी आएगा अभी कोई भी पक्षी दल इसमें इसमें अब इक बर छेत्र में देखा जाए कौन कौन है भी आपक्षमेद कॉटने नहीं तो क्या करेंगे है चलिए अभी हम दूसरे अपने टेंड से बात कर रहे हैं आप से आपका नाम क्या है किया मुद्दे नहीं टूनाओं चुनाओं से कोई पानी के राइपुल तो राइपुल जलसागर तलाग पर एक हैंन पंप है वह ही पर जाते हैं इसके लाबा कहीं मीठा पानी कोई मैं करी मिश्क वार्ट कोई पानी कि वानष यहा काई से पानी नहीं आता सब दब लेकर जाते राइपूर साथ 15 साल से और आप लोग एक बार भी मतलब बिधायक जी को अफकत नहीं कर Member कि इभान चाहे यहाँ आते कहाँ है पान साल में और तो आते हैым में पानी पानी कि मिलती elmaal और इत्षित्ष घ्लकत कियों कि परतियासित वे जो होता था बीजेपी के नाम से जीते थे लोग वसरते नागें सिंग्छ के नाम से पाठी नाम से बर दिया जाता है इस बार भी तो मोदी जी फेश हैं आप अगर देखें पर देश में जो चुरां बदल बदल देना चाहिए नई यूबा का आदमी को लाना चाहिए ऐस कि आपने खेत्र में काम करें दुख्षुक में हमारा साथ दे अभी यह नहीं कि दुख्ष मतलब कभी सुक में ड़र Title तो हम उसको जिताते रहे हमेशा मैं जबहुत बढ़ी हम बटिय법 करते हमारे बीच में कुछ ही जी बिया कोई झहांता तक नहीं कि अहीं कि आपकी को जिता रहे हैं अई बदलाव आएगा बदलाव आएगा व्यस्पी का कॉंग्रेस का आदमी पार्टी भी तो है जैंक आदमी अभी नहीं आएगा बदलाव क्यों जरूरी क्या मानते बदलाव यह है जनता खुश रहे बस फिसके समस्च्ष एक बात इनको भी देख लेते है पूरा देखने को मिल रहा है अभी हम युवाओं से बात करेंगे कुछ है क्योंकि हर जगह पे आप देख रहे हैं कि जिस तरह युवाओं की इस्थिति है पढ़े लिखे युवा जो हैं तो उनको जो रोजगार की जो समस्य है उस पर हम बात करेंगे तो भीया क्या करते हैं हमें अभी तो इस्टुडेंट है स्टुडेंट पढाई कर रहे हैं तो अभी आप 18 साल के नहीं है आई को एड़ासाल के लेह हैं पर देखर हों फ्रियों को ब लाख करना है जिसके तरफ जादा लहर चलेगी उसी को वोट करना है बट सत्त परवरतन होने जडूरी है काहे कि मेरे रायपुर छेतर पे काम नहीं हो रहा है ठीक ना देख रहे इतने खंबे रायपुर में कभी लाइट नहीं जल लही है आज 15-17 साल हो गए लाइट तो जली नहीं भानिवी है ठीक ना प्लस यहां पे देखा जाए तो रोड रोड जो मन रही है रोड के बाद नाली जो देखी जाए है ना तो इनमें भी घपला कि अगये है देखे नाली करी यू उच है करी नीच है है ना आगे देखा जाय तो ना हैट पं है है एट पम क्सम इस्टेंड कोई घूमने आते हैं तो इसके वैसे तत्ता परवरतन होना ज्यादा जडूरी है नहीं कर देना है मुझे तो मैं यहाँ चाहती हूं कि मेरे रायपुर छेत्र में यह पीर हमारे सभी चेत्रों में पचास घाए रहे हैं यहांना एक सौ चाल है हमारे रोड को देखा जा तो कहीं साफ सफाई भी नहीं है पूड़राय पुर्षेत को हमारे स्वक्ष बनाना है इसलिए हमें सत्ता परवर्तन करना है आपकी नजर में विकास के क्या पैमाने हैं किस तरह से विकास विकास हमें यह चाहिए कि जैसे हमारे जो विरोजगार लोग हैं उन्हें कुछ नियंगें होगा है और गवर्तर से इजर वह सूराय जय सब्सक्राणा लियुक्ष कव्षकर्णावोच मेर्यूची आंज़ Forsch Sydney आत्यूंत को वह फव्यक्ता ओर करने हैं इसलिए मुझे सत्ता परवर्तन करना है और मैं ही उमीद करती हूँ कि जो हमारे चेत का बिधायक बने वो हमारे चेत को विकास करें कि अब उसका करना चाहते हैं जो सरकार कर रही है वो बहुत अच्छा है महिलाओं को सम्मान दिलवारी है वो सब सही है पर एक जिए पर देखा जाए तो उनको की महिलाओं का इज्जत तो बहुत हो रही है पर लोगों के कहने का मतलब यह है कि विकास नहीं कर पा रहे हैं इसके वज़े से महिलाओं को सम्मान हो पर ऐसा सम्मान हो कि महिलाओं को मलब की सम्मान भी हो और हमारे देश तो आकने का मतलब यह है कि जो Paisे लिए जा रहे हैं उग्यारी, तो हम सवें में ेक संपन्न हो सकते हैं है ना अभी आधी बात चल लए थी अपनी की सिख्षा और रोजगार की अभी मुक्मंतुरी जी नहीं कि युजना भी नहीं है कि मिलक की कोई भी बता भी नी रहा है और ऐसा लग देखा जात तो कोई घर से निकलता है कोई जानकारिया भी नहीं दी जाती लिए यह बीधायक सरकार से बने यहां यह सबसें तो नहीं हो रहा है उनक है किसी समय बैंक वह सबसें नहीं हो रहा है सीखो कमाय योजना में बोला जाया तो बहनाओं को जैसे कि सिलाई ब्यूटी पालर और बहुत सारे छेत्र हैं उनको सिखाया जाया छोटे-छोटे काम तो उन्हें रोजगार भी मिलेगा उन्हें कुछ सीखने को भी मिलेगा ऐसा काम हो तो हमाई देश का विकास हो जली प्रिया आपका नाम बताए राम लखन गुपता जी आपकी दुकानी कब से हैं यहां पर पुस्तैनी है पशीटीस नहीं हमारे पीता जी करते दे हम कर रहे हैं पूर्वट कर रहे हैं अभी पच्चीस सालों में आपको यहां पर क्या बदलाओ दिखे जैसे आपकी यह पच लेकिन बदलाओं में ज्यादा फर्क नहीं है दूसरे शेतर क्या पेक्षा यहां बदलाओं में थोड़ी सी आपको कमी दिख रहे हैं यहां तो पचास गाओं के आदमी आते हैं या खरी दिने समान या तहसील है बलाक है थाना है लेकिन यहां सुलब कांप्लेक्स की अगर जरुक पर जाये किसी को तो वो नहीं है यहां और दूसरी बात यहां पर जितने नल जल योजना है सब ठप है कोई में किसी में पानी नहीं है ना हैंड पम चल रहा पानी ना अगर लाइट गोल हो जाए यहां जिसके घर में बोर है तो चलाते हैं पानी मिल जाता है अगर गोल जाय एक रोज को पानी के लिए यहां तरफ जाया दिए प्रसाशनिक के यहां पर कैसी बेगासन काम करना है ब्ललास्निक बेगासन दूट रिदिखेन दूर्स्था कि धुम उसके बार जांदन कूछ आनकारी भी नहीं है जरूरी है राज के लिए यहां छेतर के लिए बिधायक कपिद्धु सिंग जरूरी है बिल्कुल बदलाओ आपका कहने का मतलब यहां जरूरी है और जो विपक्ष के नेता है उन्हों पर आपका ज्यादा बिस्वास देख रहा है बदलाओ से मतलब नहीं है हमको विकास से मतलब है बदलाओ तो आएंगे चले जाएंगे प्र कोई आएंगे प्र हमको बिकास चाहिए अपने को आप लोग की नदर में ऐसी कौन सी पार्टी दिख रहे ही जिसमें आपको विश्वास है कि विकास होगा कांग्रेस दिख रही है ना ये भाईया साहब बोल ले है तो भाईया साहब इस बार साइद अपने चेत्र को विकास की और ले जाए अगर नहीं काम करेंगे तो फिर बदल देंगी हम पादल देंगे हम तो पबलिक हैं अगर काम नहीं करेंगे तो हमको बोड देना है चाहिए इसको दो चाहिए उसको दें तो आपने पिर जब इतनी समस्या हैं पंदरा साल मुझे लगता है कि तीन बार विधायक रहे चुके ह पहले अगर ये आदमी सोचता है कि देश में अगर मोधी काम कर रहे हैं तो हो सकता है कि अंगले बार दूसरी बार भी काम करें मतलब अगर दो बार काम नहीं किया अब तीसरी बार फिर हम उनको पोड़ दें आते ही कहा है और 80-85 साल के हो गए हम उनको भी अब दूसरे को चांस देना चाहिए ना जो अच्छा नेता हो कि हम उनको ये मरते दम तक गिताते रहे हैं चले बिल्कुल यह था रायपूर छेत्र और है कोई यह था रायपूर छेत्र जो की गुडविधान सभा में आता है और जिस तरह जंता का जो में जो एजेंडे दिख रहे हैं यहा गुरूप से कोई जी तो बने रहे दा खबरदार न्यूज के साथ धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें